राजिस्थान की राज्जे सरकार की जो पिछले साड़े तीन साल में जिस तरह से उन्होंने कारवाई करी है पूरी तरह से राज्जे सरकार इस आतंग की हमले के लिए जिम्मेदार हैं ऐसे आतंग की संगठन राजिस्थान में पनप रहे हैं और राजिस्थान सरकार ने डारेक्ली या इंडारेक्ली इनके बढ़ावे के अंदर इनको प्रोत्साहित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है आप इसी से समझ सकते हैं कि उद्यपूर की इस घटा करम के अंदर सबसे पहले गिरफतारी कनाया की हुई कनाया लगातार लोकल पुलीस से सिक्यूरिटी मांगता रहा लेकिन उसे सिक्यूरिटी नहीं दी गई बल्कि उसके उपर प्रेशर बनाया गया कि वो समझोता कर ल कि सिक्यूरिटी कनाया को ना देकर जो हत्यारे थे उनके भाईयों को सुरक्ष्णा दी गई छे दिन तक जब अपनी दुकान बंद रखी उसके बाद जिस दिन उसने खोली उसकी हत्या कर दी गई अब इस बात से भी चौकेंगे कि ये घटना होई और राजिस्थान के ग्रह मंतरी जिनकी अपनी जिम्मेदारी होनी चाहिए वही जो राजिस्थान के मुखे मंतरी भी है और बड़ी जिम्मेदारी हो जाती है वो इस घटना को मर्डर कहते है हत्या कांड कहते है जब कोई वीडियो बनाता है इस कांड से पहले और फिर निर्मम हत्या करते वक्त वीडियो बनाता है उस उन दोनों को वीडियो को जारी करता है वाइरल करता है वीडियो में खुद ही नहीं अपील भी करता है कि जितने भी भाई बंदू इसको देख रहे हैं वो भी गर्दन अलग कर दें लोगों की ये जमीनी में नहीं होता ये किसी पैसे के विवाद में नहीं होता क्या ॅब ग्रह मंतरी राजीस्तान के इतनी बेसिक सी बात घंब की जानते हैं झाल झाल